Hello guys, welcome to my channel gadgets of Ayurveda and health tips में। तो चलिए चलते हैं टॉपिक में। जानिए कौन कौन सी समस्या से पीड़ित लोगों को नहीं करना चाहिए हल्दी का सेवन, फायदे की जगह उन्हें होगा नुकसान। हल्दी को औषधि के रूप में इस्तेमाल किया जाता है। कई सारे लोग ऐसे हैं जिन्हें हल्दी का सेवन बहुत कम या बिल्कुल नहीं करना चाहिए, वरना उनके लिए मुसीबत बड़ी हो जाएगी। किचन में मौजूद मसालों में सबसे आम हल्दी को औषधि के रूप में इस्तेमाल किया जाता है। ये ना सिर्फ आपकी सेहत के लिए अच्छा होता है बल्कि स्किन के लिए भी फायदेमंद होता है। हल्दी में मौजूद calcium, iron, sodium, protein, vitamin E, C और फाइबर जैसे गुण इम्यून सिस्टम को मजबूत बनाते हैं, जो आपको कई संक्रमण से दूर रखता है। हालांकि कई सारे लोग ऐसे हैं जिन्हें हल्दी का सेवन बहुत कम या बिल्कुल नहीं करना चाहिए। आइए जानते हैं कि किन लोगों को हल्दी का सेवन कम करना चाहिए। जिन लोगों की बॉडी में बार-बार पथरी बनती है उन्हें हल्दी का सेवन डॉक्टर की सलाह पर ही करना चाहिए। हल्दी में ऑक्सलेट पाया जाता है जो किडनी में पथरी का एक अहम कारण बन सकता है। ऐसे में हल्दी का सेवन करने से समस्या बढ़ सकती है। डायबिटीज़ के मरीजों को अपनी डाइट पर विशेष रूप से ध्यान देना चाहिए। मरीजों को काफ़ी सारी चीज़ें नहीं खानी चाहिए, जिसमें से एक है हल्दी। जो भी व्यक्ति दस्त या उल्टी से पीड़ित है उन्हें हल्दी का सेवन नहीं करना चाहिए। इसमें मौजूद करक्यूमिन कई बार डाइजेस्टिव से जुड़ी समस्या पैदा कर सकता है। पीलिया के मरीजों को भी हल्दी ना खाने की सलाह दी जाती है क्योंकि इससे समस्या और बढ़ जाती है। पीलिया से ठीक हुए मरीजों को डॉक्टर की सलाह पर ही हल्दी का सेवन करना चाहिए। जिन लोगों के शरीर में आयरन की कमी है उन्हें भी हल्दी का सेवन नहीं करना चाहिए। अगर किसी का आयरन लेवल कम है और वो हल्दी का सेवन ज़्यादा करता है तो उसके लिए समस्याएं खड़ी हो सकती है। तो गाइज़, आज की video main ही पेंट करती हूँ। अगर आपको मेरा वीडियो अच्छा और हेल्पफुल लगता है तो सब्सक्राइब ज़रूर करना और मेरे चैनल की बाकी वीडियो को भी देख लेना ताकि आपको हेल्थ रिलेटेड और ब्यूटी रिलेटेड और जानकारी मिले। मिलती हूँ और एक इंटरेस्टिंग वीडियो के साथ।